Shikha's Kitchen channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। शाकाहारी खाने में चना एक पौष्टिक आहार माना जाता है। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि चने को खाने का सही तरीका क्या है। पानी में भीगे चने खाना चाहिए, अंकुरित चने खाना चाहिए या चने का सेवन हमें किस तरह से करना चाहिए। पोषक तत्वों का भंडार है, हमारे शरीर को ताकत देता है, एनर्जी देता है और साथ ही साथ हमारी हड्डियों को भी मजबूत बनाता है चने का सेवन। तो इस तरह से ये चना आता है, जिसे कि हम चना जो होता है दोस्तों, काला चना कहते हैं बहुत से लोग, आप इसे देखकर समझ गए होंगे। तो ये जो काला चना होता है दोस्तों, इसे आप पानी में भिगा दें, सब्जी बनती है इसकी, बहुत से नाश्ते बनते हैं, बहुत से लोग इसे स्प्राउट करके भी नाश्ते में इसे लेते हैं। तो सही तरीका होना चाहिए। जब हम पानी में भिगे हुए चने खाते हैं दोस्तों, तो वे और ज़्यादा पौष्टिक हो जाते हैं और जब हम इन्हें स्प्राउट करते हैं तब तो इनमें पोषक तत्वों की मात्रा चार गुना ज़्यादा बढ़ जाती है। तो सबसे पहले चने को मैंने साफ़ कर लिया है। दो बार सबसे पहले मैं इसे पानी से धो लूँगी। पानी से धोने के बाद आप इसे रात भर पानी में डुबा कर रखें। दूसरे दिन आप इसे पानी में से निकाल लें, किसी छन्नी के ऊपर आप इसे रख दें। छन्नी के ऊपर आप इसे रखें कम से कम 24 घंटे के लिए। ठंड का मौसम है इसलिए इसे अंकुरित होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो 24 घंटे के बाद यह बहुत अच्छी तरह से स्प्राउट हो जाएगा और इसके जो पोषक तत्व हैं दोस्तों, ये चार गुना ज़्यादा बढ़ जाएंगे। इतना फ़ायदेमंद है। हाई अमाउंट में इसमें प्रोटीन होता है, कई बीमारियों से बचाता है हमें चने का सेवन। जो डायबिटिक पेशेंट हैं इन्हें दो चम्मच ज़रूर खाना चाहिए दोस्तों, डायबिटीज़ कंट्रोल में रहेगी। साथ ही साथ दोस्तों इसके जो पोषक तत्व होते हैं, चलिए मैं आपको बता दूं, फोलिक एसिड प्रोटीन से भरपूर होता है, साथ ही साथ इसमें भरपूर मात्रा में आयरन होता है। जिन्हें खून की कमी है, एनीमिया है दोस्तों, उन्हें भी दो चम्मच चने खाना चाहिए। बहुत ज़्यादा कच्चे ना खाएं। यदि आप लोग इसे कच्चे खा रहे हैं, मान लीजिए बहुत से लोग सैलेड में खाते हैं, या एक चम्मच आप जैसे जितना मैंने अभी आपको मुट्ठी में उठाकर दिखाया है, एक चम्मच अंकुरित चना कच्चा भी खाएं। पर कच्चा खाते हैं तो बहुत अच्छी तरह से चबा चबा कर खाएं। यदि आपने थोड़ा सा चबाया और निगल लिया तो ये जल्दी से हजम नहीं होता है, इसलिए इसे बहुत चबा कर खाएं, ज़रूरत से ज़्यादा नहीं। केवल एक चम्मच कच्चा खाना है आपको, उससे ज़्यादा नहीं एक दिन में। उसके बाद आप यदि ज़्यादा खाना चाहते हैं, एक कटोरी खाना चाहते हैं, तो इसे हल्का सा बॉईल ज़रूर करें, कच्चा ना खाएं। उबाल लें। उबले हुए चने में आप चाहें तो नमकीन बना सकते हैं, आप चाहें तो ऐसे ही चना खाते जाएँ, साथ में गुड़ खाते जाएं। ठंड के मौसम में गुड़ बहुत फ़ायदेमंद होता है। गुड़ हमारे दिल, दिमाग, हड्डियों को मजबूत बनाता है, हमारी मांसपेशियों का निर्माण करता है गुड़। भरपूर मात्रा में गुड़ में आयरन होता है, हीमोग्लोबिन लेवल को बढ़ाता है दोस्तों, और साथ ही साथ हमारे शरीर को हष्ट पुष्ट बनाता है गुड़ का सेवन। चना और गुड़ पुराने समय से ही खाया आता जा रहा है। तो कच्चा चना आपको एक या दो चम्मच खाना है। आप चने को उबालकर किसी भी रेसिपी में डालकर ज़्यादा क्वांटिटी का खा सकते हैं पका हुआ चना। और साथ ही साथ चना खाने से हमारी इम्यूनिटी बढ़ती है।
बहुत से लोग इसे सैलेड में डालते हैं, हमारे तो इसकी सब्ज़ी बनती है, बहुत से नाश्ते बनते हैं, चने के पकौड़े भी बनाए जाते हैं। तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। जो दिल के रोगी हैं, एक या दो चम्मच चना ज़रूर खाएँ दोस्तों। कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है और साथ ही साथ दोस्तों ये पोषक तत्वों से भरपूर होता है और जब पानी में भिगाते हैं ना, अंकुरित हो जाता है तो ये इसमें पोषक तत्व और बढ़ जाते हैं। इस तरह से फूटा चना आता है दोस्तों। ये फूटा चना आपको किसी भी किराना दुकान में, ग्रोसरी शॉप में आसानी से मिल जाएगा। बहुत सस्ता आता है दोस्तों, परंतु गुणों का भंडार है। चाहे तो रोज नाश्ते में एक मुट्ठी भुना हुआ चना छिलके सहित, छिलका उतरा हुआ चना नहीं खाना है। आप भुना हुआ, फूटा हुआ, सिका हुआ चना अलग अलग नामों से जाना जाता है, इसलिए मैंने तीनों नाम आपको बताए। गुड़ के साथ खाइए दोस्तों। शाम के समय जब हमें भूख लगती ना, चार पाँच बजे के बीच, उस समय हमें बहुत ज़्यादा भूख होती है कि कुछ भी खा लो ऐसा लगता है। आप हैबिट बना लें कि एक मुट्ठी चना गुड़ के साथ ज़रूर खाएं, ये इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है दोस्तों। जो लोग वज़न कम करना चाहते हैं उनके लिए तो रामबाण नुस्खा है दोस्तों, तेज़ी से वज़न कम होता है, साथ ही साथ मांसपेशियों का निर्माण होता है। चना खाने से सर्दी, खांसी और कफ की परेशानी भी दूर होती है, परंतु निश्चित मात्रा में, ज़रूरत से ज़्यादा आपको नहीं खाना है। हमारा शरीर स्वस्थ रहता है। तो ये जो काले चने होते हैं दोस्तों, ऐसा कहा जाता है, इसीलिए तो इसे बोला जाता है शाकाहारी खाने का सबसे पौष्टिक आहार है दोस्तों। जो लोग नॉनवेज खाते हैं उनके लिए तो ठीक है भाई, वो नॉनवेज खा लिए, परंतु जो लोग शाकाहारी हैं उन्हें चने का सेवन ज़रूर करना चाहिए, इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है। कैंसर जैसी बीमारी से भी ये हमें बचाता है, तो ज़रूर खाएं इसे। और साथ ही साथ पानी में भीगे चने जो हैं वो बहुत फ़ायदेमंद है। आप चाहें तो ये इन चनों को, अंकुरित चनों को बढ़िया थोड़ा सा पानी में आप स्टीम दे दें, भाप में पका लें, बहुत ज़्यादा पानी डालकर ना उबालें। जब ये उबल जाए, थोड़ा सा बॉईल हो जाए, थोड़ा सा कुक हो जाए, उसके बाद इसमें आप बारीक कटा टमाटर, प्याज, कुकुम्बर, हरा धनिया, नींबू निचोड़ लें, थोड़ा सा नमक, काली मिर्ची डालकर नाश्ते में ज़रूर लें। ये इतना पौष्टिक नाश्ता है दोस्तों। तो चना के बहुत सारे गुण हैं दोस्तों और इतने सारे पोषक तत्वों का भंडार है ये। तो सही तरीके से इसके खाने का पता होना चाहिए हमें। नाश्ते में लेना है, खाली पेट नहीं खाना है। ब्रेकफास्ट में आप ले सकते हैं, गुड़ चना शाम के समय ले सकते हैं, फूटा हुआ चना ले सकते हैं। तो चने को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। ये पोषक तत्वों का भंडार है, हमारे शरीर में मजबूती देता है, हमारे शरीर में ताकत आती है। तो आप किसी न किसी रूप में चने का सेवन ज़रूर करें। फूटा हुआ चना खाएं या सैलेड में डालकर खाएं, तो जो तरीका आपको ज़्यादा अच्छा लगता है उस तरीके से आप चने का सेवन ज़रूर करें दोस्तों। ये गुणों का भंडार है। इसे खाने के बाद कोशिश करें हल्का गुनगुना पानी लें और इससे हमारी हड्डियाँ मजबूत होती हैं, शरीर में ताकत आती है, साथ ही साथ हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है चना।
साथ ही साथ चने का सेवन हमारे आँखों की रोशनी को बढ़ाता है। जिन्हें चश्मा लगा है, उन्हें भी एक मुट्ठी चना ज़रूर खाना चाहिए। जिन्हें नसों में ब्लॉकेज की, नसों में सूजन है या फिर जिनकी नस दबने की परेशानी है, वेरिकोज वेन की परेशानी है, चने का सेवन ज़रूर करें दोस्तों। खून की कमी को दूर करेगा और साथ ही साथ जो डायबिटिक पेशेंट है, रोज़ नाश्ते में चना ज़रूर खाएँ। वे गुड़ ना खाएँ दोस्तों। गुड़ नहीं खाना है उन्हें, जो डायबिटिक पेशेंट है, हमारा डाइजेशन अच्छा रहता है, हमारा हाजमा अच्छा होता है और साथ ही साथ दोस्तों कॉन्स्टिपेशन नहीं होने देता। यदि हमारा पेट अच्छा रहता है, हमारा मेटाबॉलिज्म अच्छा होता है तो कई बीमारियों से हम लोग बच सकते हैं। तो इसे अपने नाश्ते में, खाने में किसी न किसी रूप में आप ज़रूर शामिल करें। और साथ ही साथ जैसा मैंने आपको बताया, कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी से हम बच सकते हैं अगर हम चने का सेवन करते हैं तो। चना, गुड़, एक गिलास दूध, इससे अच्छा नाश्ता और कुछ भी नहीं हो सकता। तो जब भी कोई चीज़ लें दोस्तों, हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखें कि उससे हमारे शरीर को क्या-क्या पोषक तत्व मिलते हैं और ताकि हम स्वस्थ रह सकें। छोटी मोटी ये जो बीमारियां हैं दोस्तों, वो हमें होने ही नहीं पाएगी यदि हम अपने शरीर का, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखते हैं। तो शाकाहारी खाने में चना जो होता है बहुत ही ज़्यादा पोषक तत्वों का भंडार है और साथ ही साथ ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है और हमेशा स्प्राउट करके खाएं, बहुत अच्छा लगता है और साथ ही साथ ये बहुत ही ज़्यादा गुणकारी होता है। और जिन्हें नसों की ब्लॉकेज है दोस्तों, उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। दो चम्मच चने का सेवन रोज़ करें, आप गुड़ के साथ भी कर सकते हैं। तो नसों में जो सूजन, नसें जो दब जाती हैं या वेरिकोज वेन की परेशानी, उसके लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो खान पान का ज़रूर ध्यान रखें। तो दूध भी ले सकते हैं आप चने के साथ, तो इसे अपने डाइट में ज़रूर शामिल करें। तो अंकुरित चने के बारे में थोड़ी सी जानकारी शेयर की दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।